सो बिफोर और आफ्टर की इन दोनों पिक्चर्स को ध्यान से देखेंगे तो व्यूअर्स आपको समझ में आ जाएगा कि इस आने वाली वीडियो में मैं आपको क्या खाने सुनाने वाली हूँ। सो स्क्रीन पर दिख रहे इस खूबसूरत से फ्लावरिंग प्लांट का नाम है adenium. Adenium इसका बॉटनिकल नेम है, इसको डेजर्ट रोज भी कहते हैं। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि adenium plant पर भरपूर फ्लावरिंग कैसे पा सकते हैं आप। ये एक डेजर्ट प्लांट है क्योंकि तो इसको एक स्पेशल केयर जो है वो चाहिए होती है और पौधों की तरह आप इसमें पानी नहीं दे सकते, आप इसमें खाद वगैरह नहीं दे सकते। इसको इस पौधे की खूबसूरती इसके फूलों से ही नहीं बल्कि ज़्यादा इसकी तने से होती है। मेरे इस पौधे का तना पहले बहुत ही मोटा हुआ करता था, लेकिन मैंने थोड़ी लापरवाही कह लीजिए या फिर लैक ऑफ नॉलेज कह लीजिए, मैंने इसको बरसात के सीज़न में दीवार पर बाहर छोड़ दिया। तो पहली बात मैं आपको बता रही हूँ, मुख्य पांच बातें मैं आपको बताऊंगी इंपॉर्टेंट जो बना देंगे आपको adenium का बादशाह। तो पहली बात तो ये है कि आपको इसको बहुत सारा पानी जो होता है उसे बचाना होता है और पानी वाला नहीं, क्योंकि ये डेजर्ट रोज है। तो आपको क्या करना है, अगर ऐसा होता है तो फटाफट से प्लांट को निकाल लेना है और उसके इन्फेक्टेड पार्ट को पूरा का पूरा कट कर देना है। तो मैंने इसका लगभग 95% इसका तना काट दिया था और बिल्कुल ये डालियाँ बच गई थी। मैंने फटाफट से इसको काटा और उसको फंगिसाइड लगा करके पाँच छः दिन के लिए बाहर रख दिया बिना पानी दिए, ऐसे ही सूखे में। फिर मैंने उसको अभी रिपोर्ट किया। रिपोर्टिंग का पूरा वीडियो मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तो दूसरी बात नोट कर लीजिए, वो है इसका पोटिंग मीडिया कैसा होना चाहिए। इसका पोटिंग मीडिया बहुत ही पोरस होना चाहिए जिसके अंदर से पानी बिल्कुल भी ना रुके। सबसे पहले मैं देखिए ले रही हूँ और मैं ऐसी चीज़ें ले रही हूँ जो बहुत ईजिली अवेलेबल आपके घर में होती है। मैंने एक पार्ट लिया है ईंट का चूरा, ईंट के टुकड़े कर लीजिए, चूरा कर लीजिए आप। और ये मैंने लिया है थोड़ा सा गार्डन गार्डन सॉइल, उसमें थोड़ी सी मैंने नीम खली मिला ली ताकि फंगस फंगस वगैरह ना हो। एक पार्ट मैंने लिया बजरी, मोटे वाली बजरी जो होती है कंस्ट्रक्शन में हम जो यूज़ करते हैं। एक पार्ट उसका आधा पार्ट मैंने लिया है कोयला बुझा हुआ कोयला। कोयला जो होता है उसमें कार्बन होता है, वो बहुत ज़रूरी होता है पौधों के लिए। दूसरी बात ये पानी को रिटेन रखता है तो हल्का हल्का मॉइस्चर जो है मिलता रहता है और ज़्यादा पानी देने की आपको जरूरत नहीं होती, मॉइस्चर को रिटेन करके रखता है। इसलिए कोई भी शैलो पोट, तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या बता रही हूँ आपको adenium के बारे में, adenium के रूट ज़्यादा गहरी नहीं जाती हैं, इसलिए आपको एक शैलो पोट लेना है, आपको एक इसे हांडी टाइप कोई पोट लेना है। ये मेरी एक हांडी थी पुरानी जिसमें हम पहले खाना बनाते थे, ये टूट गई थी तो इसके नीचे मैंने नारियल की भूसी डाल दी तो होल उसका कवर हो गया। उसके ऊपर मैंने कोयला डाल दिया और मोटे मोटे ईंट के टुकड़े मैंने इसमें डाल दिए। इससे क्या होगा कि जो पौधा है उसको बहुत ही ज़्यादा पोरस मीडिया मिलेगा। और इस तरह से मैंने सारे ईंट के टुकड़े इसके अंदर डाल दिए हैं। सो दो बातें आपने सीख ली हैं कि पानी ज़्यादा नहीं चाहिए होता है adenium को, और दूसरी बात ये वाला पोटिंग मीडिया ही आपको इस्तेमाल करना है किसी भी adenium के प्लांट को जब भी आप लगाएंगे। इस तरह बचे हुए मिश्रण को, पूरे के पूरे मिश्रण को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए बारीक ईंट का चूरा भी इसमें है, इसमें गार्डन सॉइल भी है, इसमें रेत भी है और इसमें हल्की सी कोकोपीट भी है, नीम खली भी है और थोड़ा सा परलाइट भी इसमें है। परलाइट ना डालें तो भी चलेगा, कोई ज़रूरी नहीं है। और लोग जिप्सम सोल्ट वगैरह पता नहीं क्या क्या डालते हैं, बोन मील डालते हैं, मैंने ऐसा कुछ भी फैंसी नहीं किया है इसके अंदर। बहुत ही सिंपल सा पोटिंग मीडिया, मतलब एक बात आपको दिमाग में रखनी है कि जैसे कि चिकनी मिट्टी होती है, उसके अणु जो होते हैं बहुत छोटे हैं, तो आपको कोई भी एक पोटिंग मीडिया ऐसा लेना है जिसके अणु मोटे मोटे हों और पानी उनके बीच में बिल्कुल भी ना रहे। इस तरह आपको अपने चिचले पोट को, अपने शैलो पोट को आधा हिस्सा तक उसको भर लेना है। अब मैं करूँगी बहुत इंपॉर्टेंट काम, ध्यान से सुन लीजिए। अब हमारे रूट्स को हम लगाएंगे फंगिसाइड, और यहाँ पर मैं कोई भी केमिकल फंगिसाइड इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ ऑर्गेनिक हल्दी। अगर आपके पास भी ऑर्गेनिक वाली हल्दी आप न है, अगर नहीं है तो आप हल्दी की सूखी वाली गांठ ले लीजिए, उसको पीस लीजिए, क्योंकि वही हल्दी आपको इस्तेमाल करनी है और ये बेस्ट फंगिसाइड का काम करेगी आपके किसी भी पौधे को। जब भी किसी पौधे को ऐसे फंगस लग गई है तो आप किसी तुलसी में भी लगा सकते हैं, किसी भी पौधे में लगा सकते हैं। और पूरी तरह से मैंने कोट कर लिया हल्दी से इस adenium के पौधे की जो कटी हुई रूट और तने का जो पार्ट था, और इस तरह से मैंने इसको फिर से लगा दिया है, फिल कर दिया है। आप सोचेंगे कि इतना इतनी पतली सी हांडी है, इसमें क्या ही रूटनिंग होगी। तो ये बात मैं आपको फिर से बता दूं कि adenium की खूबसूरती उसके तने से होती है, उसकी फूलों से होती है, उसकी जड़ें इतनी नहीं जाती हैं। ये एक डेजर्ट का पौधा है और क्योंकि डेजर्ट में पथरीली भूमि होती है तो रूट ज़्यादा लंबी नहीं जाती हैं। तो इस तरीके से मैंने दबा दबा करके इसको अच्छे से लगा लिया है। अब आपको तीसरी बात मैं दिखा बताती हूँ इंपॉर्टेंट। तीसरी इंपॉर्टेंट बात adenium के बारे में ये है, जब भी आप इसकी रिपोर्टिंग करेंगे उसके बाद आपको हल्का सा एक बार पानी स्प्रे करके फिर उसको आपको एक हफ्ते से दस दिन तक पानी बिल्कुल नहीं देना है और आपको उसको सेमी शेडेड एरिया में रख देना है। फिर एक हफ्ते से दस दिन के बाद उसको तेज़ धूप में आप रख सकते हैं और आप उसको हफ्ते में एक बार पानी दीजिए, बस इतना ही पानी चाहिए उसको, जब बिल्कुल उसकी मिट्टी सूख। और ये देखिए, मैंने करीब करीब नवंबर महीने में इसकी रिपोर्टिंग करी थी, मुझे करनी पड़ी थी कारणवश क्योंकि ये पौधा ख़राब हो गया था। अगर बेस्ट इसका रिपोर्टिंग का टाइम होता है, ये एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बता रही हूँ मैं आपको, वो है फरवरी मार्च में इसको अगर नया पौधा लगाना। लेकिन क्योंकि मेरा ये पौधा बीच में ख़राब हो गया था तो मैंने इसको नवंबर में रिपोर्ट किया था। तो नवंबर से देख करके अभी मार्च आ गया। देखिए मार्च में इसकी फ्लावरिंग आप देख सकते हैं, अभी इसका सीज़न है और इसकी फ्लावरिंग बहुत हैवीली होने वाली है। अच्छे से इस्टेब्लिश हो चुका है मेरा ये पौधा। जैसे जैसे मैंने इसको पोटिंग मीडिया प्रोवाइड किया, मैंने कुछ फैंसी चीज़ इसके साथ नहीं करी है, जिप्सम वगैरह कुछ मैंने डाला नहीं है, कुछ फंगिसाइड मैंने इसमें बाहर से नहीं, केमिकल नहीं डाला है और बहुत अच्छे से ये पौधा जो है मेरा चल रहा है। बस इसमें पानी मैं थोड़ा कम देती हूँ और इसको बाहर तेज़ धूप। सो, पांचवी और सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको इस पौधे की बता रही हूँ, ये पौधा बहुत ही खूबसूरत होता है और नर्सरी वगैरह में बहुत महंगा मिलता है। सो, इस एक पौधे से बहुत सारे पौधे आप कैसे बना सकते हो मैं आपको बता रही हूँ। इस पे जो फूल आते हैं उन फूलों को आप कभी भी मत तोड़िए, फूल बहुत महीने तक रहते हैं। फूल जब अपने आप झड़ जाएगा तो उसके नीचे एक फली आएगी, उसमें बहुत सारे बीज होंगे, उन बीजों से आप बना सकते हैं बहुत सारे नए adenium के पौधे। कलम से आपके लिए लगाना बहुत मुश्किल पड़ेगा क्योंकि वो बहुत रिस्की हो। सो, इस प्लांट की फुल इन्फॉर्मेशनल वीडियो आपको कैसा लगा बताने के लिए कमेंट करें and please do subscribe to my channel. Thank you for watching. Happy planting.